नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Holi के रंग में डूबे हैं लोग। आज है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। बासठ देशों के सीईओ ने देखी Bihar की Holi. बेटी दरोगा बनकर लौटी तो पूरे गांव ने एक साथ मनाई Holi दिवाली। इंडियन क्रिकेट टीम ने खेली Holi. इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Holi के रंग में डूबे हैं लोग। आज पूरे देश में बड़े ही धूमधाम से रंगों का त्योहार Holi मनाया जा रहा है। वैसे तो Holi की खुमारी फागुन आने के साथ ही लोगों पर चढ़नी शुरू हो जाती है, लेकिन बीते दिन यानी कि मंगलवार की रात शुभ मुहूर्त में होलिका दहन के बाद बुधवार यानी कि आज लोग एक दूसरे को रंग लगाकर Holi मना रहे हैं। बता दें कि आज के दिन लोग तरह तरह के व्यंजन का लुत्फ उठाते हैं, लेकिन बसंत के आगमन और मौसम अनुरूप प्रकृति को लेकर इसे मस्ती और अलबेलेपन से भरे त्योहार के रूप में भी मनाया जाता है। बता दें कि आज के दिन लोग एक दूसरे के घर जाकर एक दूसरे को गुलाल लगाते हैं और अपनी खुशियों को एक दूसरों के साथ बांटते हैं। आज इमरजेंसी मेडिकल सेवा रहेगी high alert. आज पूरे भारत में रंगों का त्योहार Holi बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा है। ऐसे में आज Holi को देखते हुए Bihar की राजधानी Patna में State Rapid Action Force और सेंट्रल रैफ की भी टीम लगाई गई है। वहीं दूसरी ओर Holi में घटित होने वाली घटना या दुर्घटना को देखते हुए प्रशासन के द्वारा कुछ जरूरी मोबाइल नंबर जारी किए गए हैं, जिस पर कॉल कर घर के लोग अपनी परेशानी का समाधान निकाल सकते हैं। बता दें कि जारी किए गए नंबर में PMCH Control Room में 6122300080, जिला नियंत्रण कक्ष 0612221981 0, Civil Surgeon 94700 03600, PMCH अधीक्षक 94700 03549, New Gardiner Road अस्पताल निदेशक 94700 03587 जैसे कई नंबर शामिल हैं। इस talent show में दिखेगा Bihar के बेटे का जलवा। Bihar के गया जिले के गोदावरी मोहल्ले से निकलकर एक 20 वर्षीय युवक अगले महीने इंडियाज talent show में अपना जलवा बिखेरने वाला है। बता दें कि इस 20 वर्षीय युवक का नाम प्रिंस उर्फ अकारी रैपर है। मालूम हो कि प्रिंस के रैपर बनने की कहानी बेहद दिलचस्प है। प्रिंस के पिता विश्वजीत कुमार भारती के अनुसार उनकी इच्छा थी कि उनका बेटा बड़ा होकर इंजीनियर बनेगा, लेकिन जब प्रिंस 10वीं में थे उस दौरान उसने अपने पिता से एक गिटार मांगी थी, जिसके बाद उसके पिता ने उसकी रुचि संगीत में देखते हुए एक एक पैसा जोड़कर उसे गिटार खरीद कर दिया था। प्रिंस गिटार लेने के बाद अपनी पढ़ाई के साथ गिटार की भी प्रैक्टिस करते रहे। वहीं बेटे की सफलता पर परिजन काफी खुश है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रिंस इकलौते कंटेस्टेंट है जिसका चयन Bihar से किया गया है। आज है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। आज यानी कि 8 मार्च को हर वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है। बता दें कि आज के दिन सभी महिलाओं को समाज, घर, परिवार में उनके महत्व और योगदान के लिए सम्मान दिया जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा सन 1946 में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को एक खास थीम के साथ मनाना शुरू किया गया। इस साल से महिला दिवस को आधिकारिक मान्यता मिली थी। मालूम हो कि पहली अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का पहला थीम अतीत का जश्न भविष्य की योजना रखी गई थी। भारत में इस दिन को इसलिए खास माना जाता है क्योंकि आज के दौर में समाज भले ही कितना भी जागरूक क्यों न हो गया हो, मगर आज भी भारत में एक ऐसा तबका है जहां पुरानी रूढ़िवादी धाराओं को अहमियत दी जाती है। एक तरफ जहां भारत के एक हिस्से में महिलाएं घर के साथ ऑफिस भी चलाती है, तो वहीं दूसरे हिस्से में कहीं-कहीं घर के फैसले लेने की भी इजाज़त महिलाओं को नहीं दी जाती। इसी को देखते हुए महिलाओं को जागरूक और उनका सम्मान देने के लिए आज के दिन को महिला अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। फुलवारी शरीफ पीएफआई मामले में पांच hawala network ऑपरेटर को किया गिरफ्तार। देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसी एनआईए को Patna के Phulwari Sharif Popular Front of India यानी कि पीएफआई मामले में बड़ी सफलता मिली है। बता दें कि इस मामले को लेकर एनआईए के द्वारा पांच हवाला ऑपरेटरों को गिरफ्तार किया गया है, जिनसे फंडिंग बाय हवाला मॉड्यूल के बड़े नेटवर्क का खुलासा हुआ है। मालूम हो कि इनकी गिरफ्तारी केरल के कासरगोड और कर्नाटक की दक्षिण कन्नड़ से की गई है। वहीं वहीं मिली जानकारी के अनुसार इस hawala network का तार संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई से जुड़ा है, जिसका संचालन Bihar और कर्नाटक में किया जा रहा था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एनआईए के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस मामले को लेकर पिछले साल कुल सात लोगों को गिरफ्तार किया गया था और अब तक पीएफआई से जुड़े कुल 500 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। बासठ देशों के सीईओ ने देखी Bihar की Holi. लगभग बहत्तर साल बाद नालंदा जिले के अमावा एस्टेट के महल परिसर में Holi खेली गई, जिसमें बासठ देशों के सत्तर से अधिक यंग सीईओ ने भारतीय गीतों पर जमकर ठुमके लगाए। बता दें कि आयोजन विदेशी मेहमानों को भारतीय संस्कृति से रूबरू कराने के उद्देश्य से लगाया गया था, जिसका नाम ग्रामीण मेला रखा गया था। इस दौरान इन सभी बासठ देशों के सत्तर से अधिक सीईओ के द्वारा India को लेकर कहा गया कि India is great but Indians are very impressive, यानी कि भारत महान है लेकिन भारतीय उससे भी अधिक प्रभाव छोड़ने वाले हैं। मालूम हो कि इन सभी सत्तर से अधिक सीईओ का स्वागत देवेंद्र प्रसाद नारायण सिंह, पुत्र वधु प्रतिभा सिंह, प्रपौत्र हर्षेंद्र नारायण सिंह, प्रपौत्र वधु रीता शाही, बेटे विहान नारायण सिंह, पूर्व मंत्री वीना शाही व अन्य लोगों के द्वारा रंगीन गमछा व फूल माला पहनाकर किया गया। बेटी दरोगा बनकर लौटी तो पूरे गांव ने एक साथ मनाई Holi दिवाली। Bihar के नालंदा में Holi और दिवाली एक साथ मनाई गई है। दरअसल गांव की एक बेटी जब Bihar पुलिस अकादमी राजगीर से प्रशिक्षण प्राप्त कर दरोगा बनकर अपने गांव वापस लौटी तो लोगों में इतनी खुशी दिखी कि उन्होंने अपने गांव की बेटी का स्वागत आतिशबाजी कर कर किया। बता दें कि जो दरोगा बनी है वह दो हज़ार उन्नीस बैच की खुशबू कुमारी है। वह अपनी इस उपलब्धि को लेकर खुशबू कुमारी का कहना है कि उन्होंने आज जो कुछ भी पाया है वह परिवार वाले के सहयोग और अपनी मेहनत के बल पर पाया है। उनका कहना है कि अगर किसी चीज को पाने का दृढ़ संकल्प हो तो हर काम आसान हो जाता है। इसके साथ ही उन्होंने अपने जूनियर्स को संदेश देते हुए कहा कि अगर वे सभी अपने लक्ष्य तक पहुंचना चाहते हैं तो कड़ी मेहनत करें, वह जरूर कामयाब होंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar पुलिस अकादमी राजगीर से राज्य को कुल एक हजार नौ सौ अठहत्तर प्रशिक्षु दरोगा मिले हैं। Patna जंक्शन से गायब मोबाइल कंपनी के मैनेजर को पुलिस ने किया बरामद। Patna जंक्शन से चार मार्च की रात को गायब हुए मोबाइल कंपनी के मैनेजर सुमन गौरव को पुलिस के द्वारा आसनसोल रेलवे स्टेशन से बरामद कर लिया गया है। बता दें कि फिलहाल पुलिस आगे की कार्रवाई कर रही है।
आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले जांच में पुलिस के द्वारा सीसीटीवी फुटेज के अवलोकन में पाया गया था कि 4 मार्च की रात 9 बजे सुमन सौरभ Patna जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर 9 पर थे, जबकि भागलपुर जाने वाली ट्रेन प्लेटफॉर्म नंबर 6 पर खड़ी थी। दरअसल सुमन सौरभ ने अपनी पत्नी को बताया था कि वह भागलपुर जा रहे हैं, जिसके बाद तकनीकी विश्लेषण से पता चला कि सुमन सौरभ गया में है। वहीं वहीं पुलिस के द्वारा यह भी बताया गया था कि Patna स्टेशन पर उनके साथ किसी भी प्रकार की आपराधिक घटना अथवा बल प्रयोग का साक्ष्य नहीं मिला है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए बीते दिन यानी कि मंगलवार को पुलिस के द्वारा सुमन सौरभ को आसनसोल से बरामद कर लिया गया। अब आगे क्या कुछ कैसे हुआ, इस बात की जानकारी पूछताछ के बाद बाहर निकलकर सामने आएगी। मुखिया के घर से पुलिस ने जब्त किया शराब। Bihar में शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी Holi को देखते हुए पुलिस के द्वारा मुखिया के घर से शराब जब्त किया गया है। बता दें कि ताजा मामला Patna जिले के पालीगंज अनुमंडल के दुल्हन बाजार थाना क्षेत्र का है, जहां पुलिस के द्वारा सूचना के आधार पर बीते दिन यानी कि मंगलवार को मुखिया के दलान में छापेमारी कर शराब की खाली बोतल और इस्तेमाल किया हुआ डिस्पोजल ग्लास के साथ साथ खाने पीने की कुछ सामग्री भी पाई गई। हालांकि हालांकि मुखिया की पार्टी में शामिल लोगों को पुलिस के आने की जानकारी पहले मिल चुकी थी, जिस वजह से वे लोग मौका पाते ही भाग निकले। लेकिन पुलिस के द्वारा मुखिया के काले रंग की एसयूवी कार को जब्त कर लिया गया है। फिलहाल पुलिस के द्वारा फरार मुखिया के खिलाफ मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई की जा रही है। सीएम नीतीश ने नहीं खेली Holi. एक तरफ जहां पूरे देश Holi के रंग में डूबा है, तो वहीं दूसरी ओर Bihar के मुख्यमंत्री इस बार भी Holi से दूरी बनाकर रखे हैं। बता दें कि इस बार Bihar की राजनीतिक गलियारों में Holi का धमाल नहीं हुआ। मालूम हो कि राजधानी Patna में कोरोना काल से ही मुख्यमंत्री आवास में Holi का कार्यक्रम बंद है, जो इस बार भी लागू रहा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पिछले कई सालों से Holi से दूरी बना ली है। इसको लेकर जदयू के विधान पार्षद और नीतीश कुमार के नजदीकी संजय गांधी का कहना है कि जब से कोरोना आया है तब से नीतीश कुमार ने Holi खेलना बंद कर दिया है, क्योंकि वह एहतियात बरत रहे हैं। उन्होंने कहा कि भले ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस बार भी Holi नहीं खेल रहे हो, लेकिन मुख्यमंत्री के दिल में यही है कि Bihar के सभी लोग अपने घर में ही खुशियां मनाएं। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार के द्वारा विपक्षी नेताओं को भी बधाई दिया गया है, क्योंकि Holi सबके लिए है, इसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष कुछ नहीं होता। उन्होंने सबको Holi की शुभकामनाएं दी हैं। Prashant kishore ने लोगों को कहा ये चुनावी राजनीतिक रणनीतिकार Prashant kishore अपने जनसुराज पदयात्रा के दौरान आम सभा को संबोधित करते हुए कहें कि Bihar के लोगों को कुछ चीज समझ में आती हो या ना हो, लेकिन राजनीति बहुत अच्छे से समझ में आती है। उन्होंने कहा कि जब एक जगह चार आदमी बैठते हैं तो केवल राजनीति की ही बात करते हैं, लेकिन जब बारी वोट देने की आती है तो वह केवल चार ही मुद्दों पर वोट देते हैं। यही कारण है कि आज भी Bihar की दशा में कोई सुधार नहीं आया है। उन्होंने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि ऐसा नहीं है कि यहाँ के लोगों को यह जानकारी नहीं है कि शिक्षा जरूरी है, लेकिन इसके बावजूद भी आप कभी शिक्षा पर वोट नहीं करते। यहाँ के सभी लोग चाहते हैं कि उनके बेटे को रोजगार मिले, लेकिन वे वोट पुलवामा और चीन के नाम पर देते हैं। उन्होंने कहा कि अगर यहाँ के लोग भाजपा को हराने के लिए या लालू को हराने के लिए वोट देंगे तो यहाँ के लोगों के दशा में कभी सुधार नहीं होगी।
Lalu yadav से सीबीआई की पूछताछ पर बोले राजद नेता। जमीन के बदले नौकरी के मामले में बीते दिन सीबीआई की टीम दिल्ली स्थित मीसा भारती के घर पहुंची, जहां उन्होंने राजद सुप्रीमो lalu yadav से पूछताछ की। वहीं lalu yadav से सीबीआई के द्वारा की गई पूछताछ को लेकर पार्टी प्रवक्ता सतीश सिंह यादव का कहना है कि सोमवार को सीबीआई की टीम पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी से पूछताछ करने राबड़ी आवास पहुंची थी, तो वहीं कल सीबीआई की टीम lalu yadav से पूछताछ करने मीसा भारती के आवास पर पहुंची। उन्होंने कहा कि लालू प्रसाद ने पूर्णिया की रैली में वर्चुअल तरीके से लोगों से संवाद किया था और लोगों को संबोधित करते हुए देश की हालत के बारे में जानकारी दी थी। उसी दिन से लगातार विरोधी दल के नेताओं के खिलाफ ईडी, सीबीआई और IT का इस्तेमाल किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जो आया है वह जाएगा और अगर कल दूसरे दल के लोग सत्ता में आते हैं तो वह भी इसी लकीर को अपनाएंगे जो सही नहीं है। यह एक चुनौती और लड़ाई है जो सामने से होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय जनता दल का रिकॉर्ड झुकने का नहीं रहा है। रविशंकर प्रसाद, जमीन दो और नौकरी लो का तीसरा स्कैम। राजधानी दिल्ली में रविशंकर प्रसाद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान महागठबंधन नेताओं के सवाल पर पलटवार किया। उन्होंने मंगलवार को जमीन के बदले नौकरी देने के मामले में लालू परिवार से सीबीआई की पूछताछ और रेड के मामले पर कहा कि मुझे इस बात पर कुछ नहीं कहना, लेकिन तमाम पार्टियां जिस तरह के बयान दे रही हैं, मैं उन पार्टियों से पूछना चाहता हूं कि lalu yadav पर चारा घोटाले को लेकर पीआईएल किसने दायर की थी। ये पीआईएल सुशील मोदी और राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह ने मिलकर याचिका दाखिल की थी। बीजेपी नेता द्वारा महागठबंधन के सवाल पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पलटवार किया गया। पलटवार करते हुए उन्होंने मीडिया से पूछा कि lalu yadav को चारा केस में सजा हुई या नहीं। अपनी बात को आगे रखते हुए उन्होंने कहा कि उस समय भी कहा गया था कि झूठा और बेबुनियादी काम अटल जी और बीजेपी वाले कर रहे हैं, इसी पर संतोष नहीं हुआ तो जमीन दो और नौकरी लो का तीसरा स्कैम शुरू किया गया। इंडियन क्रिकेट टीम ने खेली Holi. देश भर में Holi की धूम मची है। ऐसे में इंडियन क्रिकेट टीम के द्वारा भी जमकर Holi खेली गई। बता दें कि भारत के स्टार बल्लेबाज शुभमन गिल के द्वारा अपने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर किया गया है, जिसमें शुभमन गिल अपने मोबाइल फोन से वीडियो बना रहे हैं, तो वहीं उनके पीछे खड़े विराट कोहली खुद गाना गाते हुए डांस कर रहे हैं। उनके पीछे कप्तान रोहित शर्मा रंग उड़ाते ही नजर आ रहे हैं। बता दें कि गिल के द्वारा बनाए गए इस वीडियो में अमिताभ बच्चन का गाना रंग बरसे भीगे चुनर वाली सुनाई दे रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आखिरी और चौथा टेस्ट मैच मुकाबला 9 मार्च को नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी बुधवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, रंजीत मिश्रा, नन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद नौशद राजा, सदुल्लाह पलवी, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, शंकर मुखिया, मोहम्मद शजीर हुसैन, कपिल कुमार, रविशंकर, मंगिता भारती, संजीत कुमार सुमन, कमलेश शर्मा, अनवर करीम खान, मुटुर रंगीला। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar के लोग किन मुद्दों को लेकर अपना वोट देते हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को।